नमस्कार, News World India पर लगातार जारी है किसान आंदोलन की महाकवरेज। कृषि कानून के खिलाफ किसान लगातार जगह-जगह पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। टीकरी बॉर्डर और सिंधु बॉर्डर पर पंजाब और हरियाणा के हजारों किसान धरने पर बैठे हुए हैं। इसके अलावा गाजियाबाद से दिल्ली आने वाले बॉर्डर पर भी किसान प्रदर्शन कर रहे हैं और यहां किसानों और पुलिस के बीच लगातार तनातनी बनी हुई है।
टीकरी बॉर्डर, सिंधु बॉर्डर और इसी के साथ दिल्ली और उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाला गाजीपुर बॉर्डर, यहाँ पर किसानों का प्रदर्शन लगातार जारी है। किसान नेता पीछे बोल रहे हैं, इनकी बातों को सुना। इनका कहना है कि सरकार अगर बीस रुपए भी माफ़ करती है किसानों के तो उसका भी प्रचार करती है, लेकिन इतना बड़ा कानून बना दिया, उस पर कोई बात नहीं, किसानों से किसी तरह की कोई डायलॉग नहीं किया गया, कोई बात नहीं की गई। इस पर हमारे साथ कुछ किसान यहाँ पर मौजूद हैं जो इस पर हमसे बात करेंगे। सर ये बताइए, प्रदर्शन का दसवां दिन है, ये प्रदर्शन कब तक चलने वाला है और सरकार से जो आपकी बातचीत हो रही है उसमें क्या समस्या आ रही है?
हाँ जी। प्रदर्शन ये चलेगा जब तक हमारी मांगे पूरी, ये कानून जो काले बना रखे हैं ये वापस नहीं करते जब तक हमारा प्रदर्शन जारी रहेगा।
समस्या क्या आ रही है? सरकार से लगातार वार्ता की कोशिश की जा रही है, लगातार वार्ताएं की जा रही हैं आए दिन, इसमें परेशानी क्या आ रही है, क्यों बात सफल नहीं हो पा रही है सर?
परेशानी क्या, हमें कारपोरेट घरानों घरानों को बेच दिया है, किसानों को, सबको, किसी से राय नहीं ली, कुछ नहीं करा, अपनी तानाशाही दिखाई है।
अच्छा, सरकार तो ये कह रही है कि जो कानून बनाए गए हैं वो किसानों के लिए ही बनाए गए हैं, उसमें किसानों का हित छिपा हुआ है।
ना इसमें सरकार का हित छुपा हुआ है, किसानों का हित नहीं छुपा हुआ। किसान सरकार को फायदा है इसमें। अब कितनी रिश्वत ले रखी है अडानी अंबानी से।
अच्छा, इसमें सरकार का हित छिपा हुआ है। ये बताइए, ये हाईवे है जो दिल्ली और उत्तर प्रदेश को जोड़ता है, इसको आपने बीच में प्रदर्शन कर रहे हैं, इसको जाम कर दिया गया है, इससे आम लोगों को भी परेशानी आ रही है। इस तरह की बातें दिल्ली वाले भी कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश वाले भी कर रहे हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, हमने बंद कोई नहीं कर रखा, ये तो अपना दिल्ली अपना पुलिस ने कर रखा है। वहाँ देखो एक किलोमीटर जाके उन्होंने बैरिकेड लगा रखी है, इधर भी लगा रखी है, किसानों ने कहाँ लगा रखी है? कोई नहीं निकलने दे रहे, बड़ी मुश्किल से निकल के आया यहाँ पे।
अच्छा, हमारे अच्छा हमारे साथ एक और किसान मौजूद हैं जो कि जीन्स और शर्ट में हैं। ये मैंने इसलिए जिक्र किया इस बात का क्योंकि सोशल मीडिया पर तमाम इस तरह की बातें चल रही हैं कि जीन्स और शर्ट वाला किसान जो है वो असली किसान ना होकर नकली किसान है जो यहाँ पर आंदोलन में शामिल हो रखे हैं। आप इस पर क्या कहेंगे?
मेरी दस एकड़ ज़मीन है, ठीक है, मैंने जीन्स पहन ली, इसमें सरकार को और जितने दूसरे उनके चेले हैं उनको दिक्कत है। जो अनपढ़ बंदा सांसद बन रहा है और तीन चार बार बन रहा है, उसकी उसको उसकी पेंशन मिल रही है तीन तीन चार बार, उस पर कोई बंदा सवाल नहीं उठाने वाला है। मेरी जीन्स डाल के मेरी जीन्स में उनको सवाल है।
ये बताइए कि किसान आंदोलन जो है वो दसवां दिन है आज, आठ तारीख को भारत बंद है। भारत बंद के दिन के लिए क्या रणनीति है, किस तरह का एक्शन प्लान तैयार किया गया है?
पूरी तरीके से प्लान है कि हमारे जो बड़े संगठन के अधिकारी हैं पूरे उसके पूरे पूरा उन्होंने तरीका बना रखा है हर स्टेट में कैसे करना है। जैसे कि मैं अपने उत्तराखंड से बिलोंग करता हूँ, वहाँ पे जितने भी किसान हैं, युवा हैं, बुजुर्ग हैं, उन्होंने पूरा जो नहीं आ पाए वो वहाँ पे अपना पूरा आंदोलन करेंगे और भारत बंद का ऐलान कर कर दिया आठ तारीख को।
अच्छा, इसमें एक चीज़ नहीं निकल कर आई, आपने कहा कि आप उत्तराखंड से हैं, उत्तर प्रदेश के किसान सड़कों पर हैं, पंजाब के किसान सड़कों पर है, हरियाणा के किसान सड़कों पर है, उत्तराखंड के किसान कब से इस आंदोलन में शामिल हो चुके हैं?
हम उत्तराखंड से छब्बीस तारीख को निकले थे दिल्ली कूच के लिए। हमें यूपी में रोक लिया था उन्होंने, तीन दिन के लिए हम यूपी में रुके थे, वहाँ उत्तर प्रदेश पुलिस ने हमें वहीं रोक लिया था। और जैसे छब्बीस छब्बीस सताईस अट्ठाईस को अट्ठाईस को हम वहाँ से निकले थे, उन्होंने कहा आप जाने के लिए आप यहाँ चले जाओ। जैसे हम वहाँ से निकले दिल्ली के लिए रवाना हुए और हमें यहाँ पे आके रोक लिया रास्ते में। हम अभी भी रुके नहीं हैं यहाँ पे, हमने यहाँ को आंदोलन नहीं कर रहे, हमें जान दिया जाए दिल्ली, दिल्ली जाने दे, हम मना नहीं कर रहे कहीं हम यहाँ कोई हम बैठे हैं यहाँ पे जानबूझ के नहीं बैठे कि हम ये सर्दी में बैठे हैं, पूरे बुजुर्ग साथ उनके साथ बैठे हैं, हमें जाने दिया जाए, जंतर मंतर जाने दिया जाए, हम वहाँ जाकर आंदोलन करना चाहते हैं।
ठीक है, जंतर मंतर जाने दिया जाए, वहां जाकर आप आंदोलन करना चाहते हैं। लगातार सरकार की तरफ से बयान आ रहे हैं कि आप बुराड़ी पहुंचिए, शांति से वहां पर इकट्ठे होइए और सरकार वहीं पर आके आपसे बात करेगी। तो आप बॉर्डर पर क्यों आपने डेरा जमा रखा है?
भाई साहब, बुराड़ी गार्डन है, वो वो गार्डन मैदान नहीं है, वो ओपन जेल है। वहाँ पे एक एंट्री है और एक एग्जिट है। ऐसा कौन सा मैदान है जहाँ पे एक एंट्री और एग्जिट है? अगर आपकी नीयत साफ थी, सरकार की नीयत साफ थी, तो एंट्री भी एक्स्ट्रा करती और एग्जिट भी एक्स्ट्रा करती। वहाँ पे चप्पे चप्पे पे दो दो पुलिस वाले खड़े हैं, जहाँ से कोई बंदा निकल ना जाए। ऐसा कौन सा मैदान होता है? ओपन मैदान नहीं है, वो ओपन जेल है वो।
अच्छा, नियत की बात कर रहे हैं, सरकार ये कह रही है कि जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसके साथ किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं की गई है, वो उसी तरह से जारी रहेगा। और विपक्ष ये साजिश कर रहा है, आपको बरगलाने की किसानों को कोशिश कर रहा है, जिससे उनके मन में शंका व्याप्त है।
देखो, पहली बात विपक्ष में इसमें कोई सवाल नहीं है, विपक्ष और पक्ष दोनों मिले पड़े हैं, ठीक है। और ये सरकार करी एमएसपी, एमएसपी हमें लिखित में दे देना। आज का जो मंत्री है वो ये है नहीं, वो सौ साल से आगे जीवित रहेगा, वो लिखित देना। कल को मेरा मेरा बुजुर्ग है, मेरा नाम ज़मीन है, वो लिखित देना मेरे पास, उसकी मेरे पास खतौनी है, सब कुछ है। लेकिन जो ज़मीन हमें मेरा बाप दादा कह रहे नहीं बेटा ये तो अपनी है, कागज भी नहीं है, वो कहते अपनी है। आज से दस साल बाद मेरे बच्चे क्या कहेंगे, पापा वो ज़मीन तो हमारी है ही नहीं, क्योंकि वो हमारे कागजों में नहीं है। ऐसा सरकार हमें लिखित देना कि एमएसपी है, एमएसपी जारी रहेगा, लिखित दो, जो नहीं लेगा उसको दंड होगा। सरकार की नीयत खराब इसमें।
अच्छा, ये बताइए, जब यहाँ मैं यहाँ आया तो मैंने देखा कि पानी बट रहा है, खाना भी बट रहे हैं और पैकेट्स भी बाकायदा आए हुए हैं। क्योंकि इस चीज़ को लेकर सोशल मीडिया से लेकर तमाम सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर बात हो रही है, या तो भ्रामक प्रचार किया जा रहा है, वो सही है या गलत वो आप बताएंगे बेहतर। ये फंडिंग कहाँ से आ रही है, किस तरीके से इस चीज़ का आप लोग जुगाड़ कर पा रहे हैं?
देखो ना, ये जैस सरकार की शुरू से नीयत रही है, कहीं भी कोई आंदोलन होता है उसको गलत नीयत से देखा जाता है। सीएए का आंदोलन हुआ, उन्होंने कह दिया भाई ये पाकिस्तान से आ रहा है, फंडिंग पाकिस्तान से हो रही है। अब ये हो रहा है, इसको इसको मूवमेंट दिखा रहे हैं, खालिस्तान दिखा रहा है, बाहर से फंडिंग हो रही है। ऐसा कुछ नहीं है, अन्नदाता का आंदोलन है। अन्नदाता अपना इतना सक्षम है कि वो अपना खाने के लिए और रहने के लिए इंतजाम कर रखे। हम छः छः महीने का राशन साथ लेके आए हैं, जब तक हम सरकार हमारी मांगे नहीं पूरी करेंगे हम यहीं बैठे रहेंगे और अपना करेंगे, पूरे इंतजाम से बैठे हुए हैं। और जो लंगर ये चल रहा है, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी इसका पूरे अपने हिसाब से पूरा लंगर का संचालन कर रही है।
चूंकि प्रदर्शन को 10 दिन हो चुके हैं, शांतिप्रिय तरीके से प्रदर्शन चल रहा है। शाहीन बाग में भी महीनों ऐसे ही प्रदर्शन चलता रहा जहां सरकार से बात नहीं हो पाई। तो कहीं ना कहीं ऐसा देखने को मिल रहा है कि शाहीन बाग के जैसे प्रदर्शन की शक्ल अख्तियार कर रहा है। इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, उनके हम उस उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं टिप्पणी नहीं करना चाहता। मैं अपने आंदोलन की बात करना चाहता हूँ। हमारा आंदोलन शांतिपूर्ण चलाएगा जब तक सरकार की आंखें नहीं खुलती। देखो ना, सरकार की अगर नीयत साफ होती ना तो ये पांच पांच मीटिंगें होगी अभी तक, उसमें कोई ऐसा रोल ऐसा नहीं निकला। अब उन्होंने नौ तारीख रख दी। ऐसा कौन सी इनकी दिल में मंशा है कि जो इन्होंने नौ तारीख रखी, चार दिन बीच में डालें, कोई अगला दिन रख लेते, सात तारीख रख लेते, दो दिन रख लेते, इसमें चार दिन डालें।
इसमें आपको क्या लग रहा है कि ऐसा क्या हो रहा है कि वार्ताएं लगातार की जा रही हैं, सरकार डेट भी दे रही है कि इस दिन बात करते हैं, इस दिन बात करते हैं, और जितने किसान नेता हैं जाकर बात भी कर रहे हैं, लेकिन ऐसी क्या समस्या आ रही है जिससे बात बन नहीं पा रही?
सरकार का अड़ियल रवैया और कुछ नहीं इसमें। सरकार सोच रही जैसे जैसे लंबा खींचेगा आंदोलन और ये जितना किसान है अपने ठंड बढ़ रही है, बुजुर्ग अपने पीछे हटेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। बुजुर्ग यहाँ डटे रहेंगे और जब तक आंदोलन कानून वापस नहीं होता किसान यहीं डटा रहेगा।
अच्छा, ये बताइए, पंजाब का किसान सड़क पर है, हरियाणा का किसान सड़क पर है, उत्तर प्रदेश का किसान सड़क पर है, उत्तराखंड का भी किसान सड़क पर है, बाकी देश के जो राज्य हैं वहाँ का किसान शांत क्यों बैठा है?
नहीं नहीं, हर राज्य का किसान आंदोलित है, ये गलत सोच है सरकार की। जो
नहीं, सड़क पर नहीं दिख रहा है इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, ये खबरों में नहीं।
है, लेकिन मीडिया आ नहीं रहा सामने, नहीं मीडिया दिखा नहीं रही।
नहीं, मीडिया तो तमाम कवर कर रही है, हर बॉर्डर पर मीडिया मौजूद है और वहाँ पर हर किसी से हम बात कर रहे हैं, लेकिन बाकी राज्यों के किसानों की शक्ल नहीं दिख रही है।
नहीं, सभी कर रहे हैं।
सिंधु बॉर्डर में है काफ़ी लोग हैं वहाँ पे, सिंधु बॉर्डर में है, ऐसा कोई सोच नहीं है वहाँ का राजस्थान का नहीं है, हर जगह का किसान यहाँ पहुँच रहा है। और उड़ीसा का किसान बेचारे वो खुद कह रहे हैं कि हमारे पास साइकिल है, हम साइकिल से चल पड़ेंगे। वो हर जैसा किसान के पास जैसे जैसे उनके पास व्यवस्था है वो अपने हिसाब से आ रहा है। सरकार ट्रेनें चलाएं, पता लग जाएगा कौन सा कहाँ किसान नहीं आता।
अच्छा, आपने एक ए, आपने एक एकड़ की बात करी थी कि मेरे पास इतनी एकड़ ज़मीन है और मैं एक आप संपन्न किसान हैं। ये बताइए, छोटे किसान, गरीब किसान जब यहाँ पर आते हैं तो वो बोलते हैं कि हम गरीब किसान हैं, इस कानून के आने के बाद तो हमारी ज़मीन ही छिन जाएगी। आप एक अमीर किसान हैं, अमीर किसान के नाते आप ये बताइए, संपन्न किसान, संपन्न किसान, संपन्न संपन्न किसान की बात कर रहा हूँ।
अमीर किसान है, मेहनत करने वाला किसान है, मेहनत मेहनत किसान
नहीं, किसान अमीर भी होता है, पढ़ा लिखा भी होता है।
देखो
नहीं, किसान अमीर भी होता है, किसान पढ़ा लिखा भी होता है।
पढ़ा लिखा किसान है,
मैं एक संपन्न किसान के तौर पर आपसे पूछ रहा हूँ कि आपकी प्रमुख समस्या क्या है?
कॉन्वेंट स्कूल से हैं हम, कॉन्वेंट स्कूल से मैं पढ़ा लिखा हूँ। ये
नहीं नहीं, मैं ये मैं ये पूछ रहा हूँ, संपन्न किसान के तौर पर आपकी प्रमुख समस्या क्या है?
बाप दादा की जमीन है और ठीक है, उसमें बीस लाख कर्जा चढ़ा हुआ है, ठीक है, सरकार माफ कर दे, अमीर किसान मैं बन जाऊंगा अपने आप, ठीक है।
नहीं, ये बताइए, जैसे कि आप संपन्न किसान है, नहीं संपन्न किसान है, मैं कह रहा हूँ संपन्न किसान है, आपकी प्रमुख समस्या क्या है सरकार से इस कानूनों को लेकर?
आपको लग रहा है अमीर किसान हूँ, जो कर्जा इसमें चढ़ रखा है उसका क्या है? सबसे पहले ही दिक्कत क्या है, धान हम हमारा बिका हुआ है, डेढ़ महीने से उसकी पेमेंट अभी तक नहीं आई, ठीक है। सबसे मेन दिक्कत है जो अब ये कह रही है एमएसपी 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 पे हमारी पेमेंट तो पहली बात तो धान बिका बिका जो कम रेट में बिका, अभी तक पेमेंट नहीं आई, उसका जिम्मेदार कौन है? काफ़ी दिक्कतें हैं। गन्ने की फसल उसकी है, उसकी उसकी पेमेंट भी नहीं आती, कई कई साल निकल जाते पेमेंटों में।
अच्छा, आप भी कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं, आइए अपने पास जाइए। आप किसान हैं?
हाँ, मैं सर ये मो- यहाँ मोदीनगर जो मुरादनगर विधानसभा पड़ती है हमारी, हमारा मिल है मोदी मिल।
तो ये मोदी मिल में ने क्या हर साल क्या कर रखा है कि पहले तो मिल चालू करते नहीं है।
आप किस बैनर के तले यहाँ पर हैं?
है जी, किसान यूनियन के जी। तो इसमें जो है कि ये पहले तो मिल चालू करते नहीं है, मिल चालू करते हैं लेट। उससे क्या होता है किसान को, क्योंकि किसान पे खेती इतनी तो है नहीं यहाँ पे, सब दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस बीघे के किसान हैं, उन्हें क्या करने, गन्ने काटने हैं, गन्ने काट के गेहूँ बोने हैं। अब जाके मिल अब चलाए हैं तो किसानों का गन्ना तो कुल्लू पे दो सौ रुपये कुंटल चला गया, आधा गन्ना दो सौ रुपये कुंटल चला गया। उसके बाद एवरेज में क्या करते हैं कि गन्ना कम आया तो उसके बॉन्ड कम कर देंगे, उसकी पर्ची नहीं दे के देंगे। है जी, इतनी हालत ख़राब है
क्योंकि देखिए आप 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 समझिए, सवाल को सुनिए, आप भारतीय किसान यूनियन की तरफ से हैं, किसान लगातार दिल्ली की तरफ कूच कर रहे हैं, धीरे धीरे हर दिन किसान जो है उसमें एड ऑन होते आ रहे हैं, शामिल होते जा रहे हैं, ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा?
जी। जी जी। नहीं भाई देखो, सिलसिला से सरकार को, हमने सरकार को चुना है, सरकार भी हमारी है और राज्य सरकार है जो योगी सरकार है वो भी हमारी है। जब हमने इन्हें पाँच साल के लिए चुन रखा है तो इनकी जिम्मेदारी बन रही है। हम एमआरपी नहीं मांग रहे, एमएसपी मांग रहे हैं। भाई एमआरपी थोड़ा मांग रहे हैं, एमआरपी सरकार को सोचना पड़ा, एमएसपी क्यों सोच रही है?
सरकार के बड़े नेताओं के बयान आ रहे हैं कि विपक्ष जो है इसमें साजिश कर रहा है, वो आपको जो है आपके मन में वहम पैदा कर रहा है, डर पैदा कर रहा है।
नहीं साजिश भैया, साजिश कोई नहीं, सब हम सब एक हैं, किसी तरीके का हमारे तो कोई मतभेद नहीं है। किसान किसान का मैटर है, सब एक बंद मुट्ठी है, सरकार के सामने खड़े हैं। सरकार चाहे तो लठ बजाए, सरकार चाहे तो मार दे, क्योंकि मरने फिर भी हैं, भूखे मरने
आप आप पलट के जवाब नहीं देंगे।
है जी, पलट के बिल्कुल जवाब नहीं देंगे। भाई पिछले साल भी लठ बजाया था इन्होंने, यहाँ पिट के गए, गोली खा के गए, इस बार भी खा के जाएंगे। आप देखो कैसे बचते हैं, लठ बजाएं, नहीं जाएंगे यहाँ से, लौट जाएंगे।
अच्छा आ, अच्छा, क्योंकि एक और किसान मेरे साथ यहाँ पर हैं, काफ़ी देर से बात करने की कोशिश कर रहे थे। ये बताइए, सिंधु बॉर्डर पर भी किसान लगातार जमे हुए हैं, टीकरी बॉर्डर पर भी, गाजीपुर बॉर्डर भी, तीनों जगह जो किसान हैं इनके बीच में संपर्क कैसे बना हुआ है, किस तरह से आगे की रणनीति पर आप तीनों जगह के किसान बात कर रहे हैं?
देखिए, जो हमारे जो समिति जो बनी हुई है, जो ये संगठन है,
आप किस बैनर के तले यहाँ पर हैं?
भारतीय किसान यूनियन, ये जो संगठन है इनके सबके पहले से ही हरियाणा में भी भारतीय किसान यूनियन है, पंजाब में भारतीय किसान यूनियन है, इस बॉर्डर पे भी लोग हैं, उधर भी लोग हैं, उधर भी हैं, तो संपर्क तो बना हुआ है पहले से ही। ये कोई आज की बात थोड़ी है कि भाई पहला आंदोलन है भाई चलो आज ही संपर्क बनेगा। भारतीय किसान यूनियन पूरे उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, हरियाणा में सभी जगह है।
यहाँ पर कोई ऐसा किसान है जो किसी बैनर के तले ना हो, भारतीय किसान यूनियन से ना हो, सिर्फ एक किसान भर हो?
आपकी मन सही है, सुनो सुनो सुनो, आपका मेरे पंद्रह बीघे ज़मीन है और पंद्रह बीघे ज़मीन का मतलब ये थोड़ा ही है कि भाई मैं भारतीय किसान यूनियन में शामिल हो गया तो बस उसी के हिसाब से मैं खेती करूँ, मैं उसी का ही मैं किसान हूँ। भाई मैं एक आम किसान हूँ, वो एक संगठन है जो किसानों की बात को रखता है।
नहीं, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ, कल को देखिए जो टिकैत साहब हैं, अगर वो बड़े नेता हैं, बड़े नेताओं में आपस में बैठ के कुछ गठबंधन होता हो जाता है, कुछ बातचीत हो जाती है, संधि हो जाती है, वो आपसे कहते हैं, टिकैत साहब आपसे कहते हैं कि चलिए बात हो गई है, वापस चलते हैं, आप उनसे सवाल कर पाएंगे कि क्या बात हुई?
सवाल पहले ही हो चुके हैं, देखिए, ये मीटिंग होती है, चाहे वो बैनर का किसान है चाहे बगैर बैनर का किसान है, वो बैठ के अपनी बात रखता है कि ये समस्या है इन
नहीं नहीं, मेरा मेरा सवाल ये है कि मान लीजिए गृह मंत्री अमित शाह हैं और टिकैत साहब हैं, वो बुलाते हैं, बैठ के बात हो जाती है, उनसे कहा जाता है कि आश्वासन दिया जाता है कि एमएसपी पर बाद में बात करेंगे, वो उनकी बात को मान जाते हैं, न्यूनतम समर्थन मूल्य के साथ ना लिखित दिया जाता है ना कुछ भी, लेकिन टिकैत साहब को आश्वासन दे दिया जाता है। वो आपसे कहते हैं, वो आपसे कहते हैं, वो आपसे कहते हैं कि किसान भाई हम लोग वापस चलते हैं, इस पर बात हो चुकी है मेरी।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर भाई वह जो है अपनी मनसा से काम कर रहे हैं, वे सबकी बात लेकर विचार करके और जो भी एक निर्णय बनता है उस निर्णय को लेके ही समिति के साथ बात करते हैं, चाहे वो शासन की समिति हो चाहे प्रशासन की समिति हो। ऐसा नहीं होता कि भाई टिकैत साहब ने, टिकैत साहब का ये अपना डिसीजन नहीं होता, टिकैत साहब सबके साथ मीटिंग लेते हैं, उसके बाद डिसीजन बनता बिल्कुल करते हैं।
अच्छा, आप किसानों के साथ बात करते हैं टिकैत साहब?
सभी जितने भी अधिकारी हैं, पदाधिकारी जो भारतीय किसान यूनियन के हैं, वो सभी किसानों की अपनी मीटिंग करते हैं, क्या समस्या है उनके, और खुद वे किसान हैं। सबसे मेन पॉइंट ये है कि सभी जितने भी यहाँ पर आए हैं, चाहे वो भारतीय किसान यूनियन का अधिकारी हो चाहे वो आम किसान हो, वो सभी जमीन से जुड़े हुए लोग हैं, सभी खेती करते हैं। ये कोई नेतागिरी थोड़ी करने आ रही है।
अच्छा ठीक है, ये आन, जो प्रदर्शन है इसका दसवां दिन है और नौ तारीख को सरकार के साथ बात होनी है, आठ तारीख को भारत बंद है। नौ तारीख को अगर बात होती है और बात दोबारा नहीं बन पाती है एक और बार, और डेट आगे की मिल जाती है, आगे बढ़ा दी जाती है, ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा? और इस सिलसिले के साथ ही मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आप लोग यहाँ पर कब तक टिके रहेंगे?
साहब जी दस बात की भले बार बार पूछ लो, भले दस बार पूछ लो, भले एक बार पूछ लो, जब तक कानून वापस नहीं होता तब तक यहीं टिके रहेंगे। सारा किसान अपने तैयार के हिसाब से आया, यहीं पर टिके रहेगा।
तो
मतलब आर या पार, मतलब आर या पार, यस और नो पे बात।
आर पार की लड़ाई है जी, और यहाँ पर बस।
तो मतलब आर या पार। यहाँ पर तमाम किसानों से बात की गई, इनका कहना है कि जब तक कानूनों को वापस नहीं लिया जाता तब तक सारे किसान इसी तरह से हर बॉर्डर पर डेरा जमाए रहेंगे। आठ तारीख को भारत बंद है और नौ तारीख को बात होनी है। बात अगर सफल नहीं होती है, बात अगर नहीं बन पाती है, प्रदर्शन इसी तरह से जारी रहेगा। कैमरामैन सरताज के साथ गाजीपुर बॉर्डर से मैं काविंद्र चौहान, News World India.
खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए News World India के साथ।